नमस्कार, आज हम जाएंगे हरिद्वार से ऋषिकेश वाया chilla road. Chilla road मतलब आप हरिद्वार से Rajaji National Park के अंदर से गुजरते हुए जंगली जानवर भी आपको इसमें देखने को मिल सकते हैं। तो इस रास्ते से आज हम ऋषिकेश जाएंगे और रास्ते में सबसे पहले हम दर्शन करेंगे माँ काली के मंदिर के, Dakshin Kali mandir के, जो कि एक सिद्ध पीठ है। और फिर मंदिर में दर्शन करने के बाद आगे रास्ते में हम chilla डैम भी रुकेंगे। chilla डैम के आपको दिखाएंगे कि कैसा आपको नज़र आता है दिन में भी और रात में भी। और chilla डैम के साथ ही स्थित है गढ़वाल मंडल विकास निगम निगम का टूरिस्ट रिजॉर्ट, जो chilla में स्थित है। तो यह ठहरने के लिए बहुत ही सुंदर स्थान है, आप यहाँ भी रुक सकते हैं। और फिर उसके बाद थोड़ा और आगे चलते हुए आपको दर्शन कराएंगे मोटा महादेव के। भगवान शंकर का एक बहुत ही सुंदर स्थान है। और फिर साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि यदि आप इस रूट से आते हैं तो आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है ताकि आपको किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो इस यात्रा की हम शुरुआत करेंगे हरिद्वार के चंडी पुल से। जब आप हरिद्वार में इस चंडी पुल से यहाँ दुराहे पर आएंगे तो लेफ़्ट साइड आप टर्न करेंगे और लेफ़्ट साइड टर्न करने के बाद आपके आगे कुछ देर बाद ही ये मंदिर आ जाएगा। मंदिर का मुख्य प्रवेश द्वार आ जाएगा जिसका नाम है Dakshin Kali mandir। यहीं से chilla जंगल की यात्रा भी शुरू होती है और यात्रा की शुरू से शुरू में ही सबसे पहले हम दर्शन करेंगे माँ काली के। हरिद्वार में बहुत से प्राचीन मंदिर हैं, लेकिन ये बहुत ही प्राचीनतम मंदिर है। और वो जो आप पीछे सीढ़ियाँ देख रहे हैं ऊपर जाती हुई, वो मनसा देवी माता तक जाने का पैदल मार्ग है। इसी मार्ग के सामने ही यह Dakshin Kali mandir का मुख्य प्रवेश द्वार है। यह मंदिर सोलह सौ सतानवे में बाबा कामराज गुरु द्वारा स्थापित किया गया था। ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव उनके स्वप्न में आए थे और उनको इस मंदिर के निर्माण करने के लिए उन्होंने प्रेरणा दी थी। वर्तमान में यहाँ पर श्री कैलाशानंद ब्रह्मचारी जी इस मंदिर के संचालक हैं और ये आप दर्शन करें माता काली के, कितने सुंदर और दिव्य उनके दर्शन हैं। और दूसरी बात, इस स्थान की ये भी मान्यता है कि यदि आपके घर में कोई व्यक्ति शराब का व्यसन करता है और वो उसे छोड़ नहीं पा रहा है, तो यदि वह व्यक्ति यहाँ पर आकर शराब का दान कर देता है तो उसकी शराब छूट जाती है, ऐसा यहाँ पर मान्यता है। और इस मंदिर की दूसरी विशेषता ये है कि कहते हैं कि यह जो मंदिर है 108 नरमुंडों के ऊपर बना हुआ है। और ये जो आप स्थान देख रहे हैं नीचे जाता हुआ, ये यहाँ का गर्भगृह है। और जब आप नीचे उतरेंगे तो आपको यहाँ पर एक ये धूना और माता काली की कुछ मूर्तियाँ और अन्य कई प्रकार के आपको यहाँ पर चित्र बने नजर आएंगे। तो माता काली तंत्र की देवी है, तो यहाँ पर कई प्रकार की तंत्र मंत्र यंत्र की साधनाएं भी की जाती हैं। और जब आप मंदिर के पीछे की तरफ आएंगे, बैक साइड में आएंगे, तो यहाँ पर आपको गंगा जी के भी दर्शन हो जाएंगे। तो आपको दूर तक गंगा जी के भी आप दर्शन कर सकते हैं। मंदिर में दर्शन करने के बाद अब हम अपनी यात्रा आगे जारी करते हैं और चलते हैं ऋषिकेश की ओर। और ये जो रूट है हरिद्वार से ऋषिकेश जाने का वाया chilla डैम, इसमें जनरली लोग आते नहीं हैं, इसलिए ये रास्ता काफ़ी शांत रहता है, इतना यहाँ पर ट्रैफिक नहीं होता है। आप देख ही सकते हैं कितनी शांत रोड है। तो जब आप हरिद्वार से ऋषिकेश या ऋषिकेश से जब आप हरिद्वार जाना चाहें तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन जो हर कोई चूज़ करता है, फोर लेन हाईवे का, वहाँ पर आप बहुत जल्दी से पहुँच भी जाते हैं, लेकिन वहाँ ट्रैफिक बहुत होता है, भीड़ बहुत होती है। और दूसरा ऑप्शन आपके साथ ये भी हो सकता है। तो आपको जब भी हरिद्वार से ऋषिकेश जाना हो तो आप इस रास्ते को चूज़ करें, आप बहुत आसानी से ऋषिकेश पहुंच जाएंगे। रास्ते में आपको कई प्रकार की तितलियां, पशु पंछी और प्राकृतिक नज़ारे ये सब देखने को मिलेगा। और यह पूरा एरिया दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है और यहाँ पर हाथी, तेंदुआ, हिरण, सांभर, मोर और कई प्रकार की पशु और पंछियों की प्रजातियाँ यहाँ पर पाई जाती हैं। तो यहाँ पर जंगल में सफारी भी होती है, लेकिन आपको बस एक चीज़ का ख्याल रखना है कि एक तो आप यहाँ पर रात को मत आएँ, जैसे ही सनसेट होने वाला हो आप यहाँ से निकल जाएं, क्योंकि अंधेरा होने पर जंगली जानवर यहाँ पर एक्टिव हो जाते हैं और ख़ासकर जंगली एलिफेंट जो है यहाँ पर काफ़ी आ जाते हैं। तो इसलिए अपनी सुरक्षा का ख्याल रखें। और हरिद्वार से जब लगभग आठ किलोमीटर आप अंदर आ जाएंगे इस रोड पर, तो आपको ये जोन नज़र आएगा, ये सफारी जोन है। यहाँ पर आप जीप में बैठकर जंगल सफारी कर सकते हैं और जंगल के अंदर घूमने के लिए जा सकते हैं। लेकिन आपको याद रखना है कि 15 नवंबर से 15 जून तक ही ये ओपन रहता है, अदरवाइज़ बंद रहता है।
तो इसी प्रकार प्रकृति का आनंद लेते लेते, सुहाने मौसम का, नदी का, पहाड़ों का, पेड़ों का आनंद लेते हुए आप पहुंच जाएंगे chilla डैम। तो इस समय हम chilla डैम में आ चुके हैं। ये लगभग हरिद्वार और ऋषिकेश के मध्य में ही पड़ता है और इस डैम से बहुत सी बिजली उत्पन्न की जाती है, विद्युत उत्पन्न की जाती है, जो हरिद्वार में, ऋषिकेश में सप्लाई की जाती है। और ख़ासकर जब वर्षा के दिन होते हैं तो यहाँ पर फ्लो काफ़ी बढ़ जाता है और नहर के पानी का भी फ्लो काफ़ी बढ़ जाता है। और यदि आप हरिद्वार ऋषिकेश की साइड से आते हैं तो जो बैराज पड़ता है रास्ते में, उस बैराज से ही यहाँ पर इस डैम के लिए, chilla डैम के लिए पानी छोड़ा जाता है। तो अपने आप में यह भी एक बहुत सुंदर स्थान है। तो जब आप इस रोड से गुजरेंगे तो यहाँ पर भी आप कुछ देर रुक सकते हैं और यहाँ की इस स्थान की सुंदरता को भी आप निहार सकते हैं। आप खुद देखिए ये कितना तेज फ्लो इस वक्त पानी का आया हुआ है, जिससे कि विद्युत का निर्माण किया जा रहा है। और यदि यहाँ पर यदि आप शाम के समय हैं तो तब भी आपको बहुत सुंदर नज़ारा देखने को मिलेगा। chilla में ही डैम के नज़ारे लेने के बाद वहीं पर chilla में ही डैम के बिल्कुल नज़दीक में ही स्थित है ये रिजॉर्ट, जिसका अब हम आपको टूर कराने जा रहे हैं। इस रिजॉर्ट का नाम है Tourist resort chilla और ये जी एम वी एन यानी कि गढ़वाल मंडल विकास निगम लिमिटेड का एक सेंटर है। तो यदि आप प्लान करते हैं यहाँ पर रुकने के लिए तो ये आपके लिए एक अच्छा वीकेंड ऑप्शन हो सकता है। ज़्यादातर लोग इस रिजॉर्ट में रुकने के लिए तब आते हैं जब वो सफारी पे जाते हैं, यानी कि जंगल की उनको सफारी करनी होती है, घूमना होता है, तो शाम को फिर यहाँ पर आकर रेस्ट करते हैं। बट आप वैसे भी यहाँ पर आ सकते हैं और एक रात या दो रात यदि आप बिताना चाहें तो आप यहाँ पर बिता सकते हैं। और यहाँ पर सबसे अच्छा जो ऑप्शन है या जो अट्रैक्शन है वो है ये लॉग हट्स, यानी कि जो ये लकड़ी की बनी हुई झोपड़ियाँ हैं, जो कॉटेजेस हैं, ये यहाँ का मेन अट्रैक्शन है। तो आपको हम एक कॉटेज दिखा देते हैं अंदर से, ताकि आपको आइडिया हो जाएगा कि किस प्रकार की फैसिलिटीज़ ये आपको दे रही हैं। तो जब आप अंदर एंटर करेंगे तो अंदर एंटर करते ही आपको सामने छोटा सा फ्रिज रखा नज़र आएगा, टेबल्स आएंगी, कैटल्स होगी और इसके साथ साथ ही आपको यहाँ पर दो प्रकार की टू टाइप जो है आपको यहाँ पर कॉटेज मिलेगी। एक तो है सुपर डिलक्स कॉटेज, जिसका जो चार्जेस है वो five thousand four hundred rupees per day है। और जो दूसरी जो कॉटेज है यहाँ पर वो है फैमिली सूट कोटे कॉटेज और उसका जो चार्जेस है वो है seven thousand seven hundred per day. इसमें फूड इंक्लूड नहीं है, ये सिर्फ आपके रहने का ही है। तो हो सकता है आपको थोड़ा सा ये चार्जेस ज़्यादा भी लगे, लेकिन क्योंकि आपको दो बेडरूम मिलेंगे और पूरी फैमिली यहाँ पर आपकी रह सकती है और चार से छः लोग एक कॉटेज के अंदर रुक सकते हैं। तो उस लिहाज से ये एक अच्छी जगह भी है, ये आपके ऊपर है यदि आप रहना चाहें। और इसकी दूसरी विशेषता ये भी है इस कॉटेज की कि यदि आप अपने रूम से बाहर आकर बैठते हैं अपनी बालकनी में, तो यहाँ पर बैठे-बैठे आपको गंगा जी की ध्वनि सुनाई देती रहेगी, उनकी साउंड सुनाई देती रहेगी और बीच-बीच में आपको पंछियों की आवाज़ें आती रहेंगी। सुबह और शाम का मौसम तो यहाँ पर बहुत अच्छा होता है। और जब रात हो जाती है तो रात को कई बार हाथियों के चिंगाड़ने की भी आवाज़ आती है जो काफ़ी रोमांचित कर देती है। और यदि आप यहाँ पर दिल्ली या बेंगलोर, कलकत्ता ऐसे बड़े शहरों से यदि आप मेट्रो सिटी से आ रहे हैं तो तो आप यहाँ पर आकर बहुत आपको मज़ा आने वाला है, क्योंकि रात को यहाँ काफ़ी पीस हो जाती है, काफ़ी इन्वायरमेंट भी बहुत सुंदर हो जाता है। चारों तरफ इस प्रकार की लाइटिंग की गई है जो आपके माइंड को रिलैक्स करती है और कूल करती है। तो ये एक ऐसा प्लेस है जहाँ पर आकर आप रिलैक्स करते हैं, अपने माइंड को कूल डाउन कर सकते हैं और बेटर फील कर सकते हैं। और यदि आप यहाँ पर खाना भी लेना चाहें, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर वगैरह, वो भी आप यहाँ पर ऑर्डर पे आपको मिल जाएगा। स्टाफ भी यहाँ का कोऑपरेटिव है। तो यदि आप chilla में आते हैं और आपका दिल करता है कि आप chilla में ही एक रात गुजारें, तो ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है। आप यहाँ पर भी आएँ और यहाँ कर रुक के इसकी शांति के भी आप नज़ारे लें। तो chilla रिजॉर्ट घूमने के बाद अब हम फिर आगे बढ़ बढ़ चले हैं ऋषिकेश की ओर। और, जब आप chilla से लगभग तीन चार किलोमीटर ही आगे आएंगे तो आगे ये आपको साइन बोर्ड लगा नज़र आएगा जिस पे लिखा होगा मंदिर श्री मोटा महादेव। ये एक बहुत ही प्राचीन यहाँ पर शिवलिंग है जो एक बार खुदाई के दौरान निकला था और तब से यह शिवलिंग इसी प्रकार यहाँ पर स्थापित है। आसपास के जो स्थानीय लोग हैं वो यहाँ पर आते हैं और अपने श्रद्धा सुमन इन शिवलिंग पे चढ़ाते हैं। और जो ये पंडित जी आप देख रहे हैं ये हरिद्वार से आते हैं डेली, यहाँ पर शिवलिंग का श्रृंगार करते हैं, पूजा अर्चना करते हैं। और जो ये मंदिर की जो दूरी है वो लगभग हरिद्वार से सत्रह किलोमीटर के लगभग है। और यहीं पर कई लोग जो यहाँ से गुजरते हैं हरिद्वार से ऋषिकेश के लिए या ऋषिकेश से हरिद्वार के लिए, वैसे अधिकतर लोग इस मंदिर के बारे में जानते नहीं हैं क्योंकि इस मंदिर का कोई ऐसे कोई गुंबद भी नहीं बना है, कोई दीवारें भी नहीं खड़ी हैं, ये ओपन टेम्पल है।
और कुछ ही लोगों को इस स्थान के बारे में जानकारी है, लेकिन यदि कभी आप यहाँ से गुजरते हैं इस रास्ते से तो आप यहाँ पर भी आएँ, भगवान शिव का आशीर्वाद लें और यहाँ पर दो घड़ी बैठें, आपको यहाँ पर भी बहुत अच्छा लगेगा। और ये जो आप देख रहे हैं दरवाज़ा, ये एक्चुअली छोटी सी एक गुफा है और बहुत कम इसकी ऊंचाई है। कभी-कभी पंडित जी लेट हो जाते हैं या कभी उनको पूजा अर्चना करनी होती है तो इस गुफा में ही रात को विश्राम करते हैं। और दूसरा कारण ये भी है इसको बनाने का कि जंगली हाथियों से बचाव के लिए भी इन्होंने ये बनाया हुआ है कि कभी भी इमरजेंसी हो एकदम से इसमें घुस जाते हैं, और या वैसे भी पूजा पाठ के लिए, रात्रि निंद्रा के लिए भी इस स्थान का उपयोग करते हैं। तो आप भी कभी यहाँ आएँ तो ज़रूर रुकें। तो भगवान श्री मोटा महादेव के दर्शन करने के बाद अब हम फिर से ऋषिकेश के लिए आगे बढ़ चले हैं। लेकिन अब मैं आपको एक ख़ास बात बताना चाहता हूँ कि यदि मानसून का समय हो, बारिशों के मौसम को, खासकर जब मई जून का महीना होता है, जुलाई अगस्त का महीना होता है, तो इस दौरान यहाँ जो बीच में जंगल में जो नदियाँ चलती हैं, बरसाती हैं नदी, वो उफान पे आ जाती हैं। एक ये भी कारण है कि यहाँ पर पूरा ट्रैफिक नहीं चलता है। हालांकि साल के बारह महीने तो ये स्थिति नहीं होती है, आप आराम से क्रॉस कर जाते हैं, लेकिन बारिशों के मौसम में, रेनी सीज़न में यहाँ नदियाँ चढ़ जाती हैं ऊपर, तो मुश्किल हो जाता है। तो कई बार तो शुरू में ही चंडी पुल पे ही जो पुलिस चौकी है वहाँ पर बोर्ड लगा दिया जाता है कि आगे रास्ता बंद है और व्हीकल अलाउड नहीं है। लेकिन आप अपने रिस्क पे यदि आप आना चाहें तो आ भी सकते हैं, या फिर आपको क्या करना पड़ेगा, अगर बीच में नदी इस प्रकार से मिल जाए तो आपको ट्रॉली मिल जाएगी, उसके ऊपर आप अपना टू व्हीलर रख के आप यहाँ से आगे क्रॉस कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको मुश्किल हो सकती है। तो इसी के साथ आ, मेरी ये वीडियो यहाँ पर कंप्लीट हुई और जो मैंने आपको चार पांच स्थान दिखाए हैं वो स्थान यदि आपने नहीं देखे हैं तो आप कभी भी अगली बार यदि chilla आती हैं तो उन स्थानों पे भी आएँ, रुकें और उस स्थान का आनंद लें। यही मेरे इस वीडियो का उद्देश्य था। इसी के साथ मेरी बात कंप्लीट हुई। धन्यवाद।